Hello everyone, welcome to Shiksha culture. आज के इस वीडियो में हम lal bahadur shastri जी की बायोग्राफी यानी जीवन परिचय डिस्कस करने वाले हैं। भारत के महानतम प्रधानमंत्री श्री lal bahadur shastri जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 को भारत के उत्तर प्रदेश के मुगल सराय में हुआ था। इनके पिता का नाम शारदा प्रसाद श्रीवास्तव, जो कि एक शिक्षक थे, और इनकी माता का नाम राम दुलारी देवी था। lal bahadur shastri जब केवल 1 वर्ष के थे तब इनके पिता की मृत्यु हो गई। ननिहाल में रहते हुए lal bahadur shastri जी ने अपनी प्राथमिक शिक्षा ग्रहण की। इसके बाद हाई स्कूल की शिक्षा भी इन्होंने ग्रहण करते हुए काशी विद्यापीठ में शास्त्री की उपाधि ली। शास्त्री की उपाधि मिलते ही जन्म से चला आ रहा जाति सूचक शब्द श्रीवास्तव हमेशा के लिए हटा दिया और अपने नाम के आगे शास्त्री लगा दिया। बचपन से ही lal bahadur shastri बहुत ईमानदार और मेहनती थे। काशी विद्यापीठ से प्रथम श्रेणी की डिग्री के साथ स्नातक प्राप्त की। lal bahadur shastri जी का विवाह ललिता देवी से हुआ। अपनी शादी में दहेज के रूप में इन्होंने खादी का कपड़ा और चरखा स्वीकार किया था। lal bahadur shastri जी के 6 बच्चे हुए। स्वतंत्रता आंदोलन में शास्त्री जी का योगदान। lal bahadur shastri जब बालक थे तब से ही वे राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम की ओर आकर्षित हो गए थे। वे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के स्थापना समारोह में दिए गए गांधी जी के भाषण से बहुत प्रभावित हुए। उसके बाद वे गांधी जी के निष्ठावान अनुयायी बन गए और फिर स्वतंत्रता आंदोलन में कूद पड़े। 1920 के दशक में वे स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हुए और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक प्रमुख नेता के रूप में कार्य किया। बाद में मरो नहीं मारो का नारा lal bahadur shastri ने दिया, जिसने एक क्रांति को पूरे देश में प्रचंड कर दिया। राजनीतिक उपलब्धियां। शास्त्री जी ने एक रेल दुर्घटना की जिम्मेदारी लेते हुए मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उन्हें भारत के गृह मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। जब वे गृह मंत्री थे तो उन्होंने भ्रष्टाचार निरोधक समिति की पहली समिति शुरू की थी। भारत की स्वतंत्रता के बाद lal bahadur shastri यूपी में संसदीय सचिव बने और 1947 में पुलिस और परिवहन मंत्री भी बने। परिवहन मंत्री के रूप में उन्होंने पहली बार महिला कंडक्टरों की नियुक्ति की थी। पुलिस विभाग के प्रभारी मंत्री होने के नाते उन्होंने आदेश पारित किया कि पुलिस को पानी की बौछार का उपयोग करना चाहिए, उग्र भीड़ को शांत करने के लिए लाठियों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। 1964 में पंडित jawaharlal nehru की आकस्मिक मृत्यु के पश्चात lal bahadur shastri को भारत का प्रधानमंत्री बनाया गया। इन्होंने दूध उत्पादन को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय अभियान श्वेत क्रांति को बढ़ावा दिया। lal bahadur shastri ने 1965 में भारत में हरित क्रांति को भी बढ़ावा दिया। हरित क्रांति का उद्देश्य खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाना था। 1965 में भारत पाक युद्ध के दौरान उन्होंने सैनिकों और किसानों के महत्व को उजागर करने के लिए जय जवान जय किसान का नारा दिया। ताशकंद में पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के साथ युद्ध न करने की ताशकंद घोषणा के समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद इनकी मृत्यु 11 जनवरी 1966 को हो गई। आज तक इनकी मृत्यु जांच का विषय बनी हुई है। इन्हें मरणोपरांत 1966 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।